सब्सक्राइब कीजे माका स्वाथ चैनल को ताकि सबसे पहले इस चैनल की वीडियो आप देख सकें क्लिक बिलो इन दे सब्सक्राइब बटन और आप ग्रेट फूड डे गाईज वेलकम तो दे चैनल माका स्वाथ आज आपको सिखा रहे हम दम आलू प्यॉर्ली कश्मीरी स्टाइल में इसके लिए आपको चाहिए होंगे कुछ बॉइल पटाटोस पटाटोस बॉइल करके उन्हें डीप फ्राइ कर लीजिए डीप फ्राइ करके उसके साथ आपको चाहिए होगा टू टेबल स्पून्स चीनी दो चमच चीनी नमक स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर दो चमच दही आधी कटोरी चार पीस लॉंग चार छोटी इलैची चार बड़ी इलैची अद्रक्का पाउडर जिंजर पाउडर सुन्ड जिसे कहते हैं सॉंठ पाउडर फिर सॉंफ पाउडर टू स्पून सॉंफ पाउडर जिंजर पाउडर जिस्ट हाफ स्पून और दालचिनी पाउडर ये भी हाफ स्पून आज आपको सिखा रहे हैं कश्मीरी स्टाइल में दम अलू और अलू बॉयल करके उन्हें इस तरह डीप फ्राई कर लीजिए अब एक कढ़ाई लेकर उसे गैस पर रखे उसे हीट अब करके उसमें ऑईल डालने ऑईल हीट होता है तो उसमें सबसे पहले आपने चीनी आड़ करनी है बड़ा स्पून चीनी आड़ करनी है और उसे ऑईल में अच्छी तरह मिक्स कर देना है ताकि चीनी मेल्ट हो जाए अच्छी तरह से मेल्ट हो रही है चीनी अब इसके बाद आपने इसमें डालनी है लाल मिर्च जो दो स्पून्स मिर्च ली थी दो स्पून्स लाल मिर्च अच्छ तरह अच्छ तरह लेनी है और उसे अच्छी तरह हिला के इसमें पानी डाल देना ताकि मिर्च जले नहीं उसको यह खिलाते रहना है अच्छी तरह से पानी मिक्स अब करने के लिए अब उसमें आड करेंगे आप हाफ कटोरी दही अब इस दही को आपने अच्छे से मिक्स करते रहना है ताकि दही इस ग्रेवी में जो ऑईल और पानी की ग्रेवी है उसमें दही फटे नहीं इसे अच्छी तरह हिलाते रहना अप तो दो बॉइलिंग टेंपरेचर यह बॉइल होए अच्छे से अब जब यह बहुत अच्छ अच्छी तरह से बॉइल हो जाता है इसमें एक एक करके मसाले आप आड़ करेंगे इसमें आप मसाले आड़ करते जाएंगे पहले आप डालेंगे सुन पाउडर फिर सॉंफ सुन पाउडर हाफ चमच फिर लेंगे आप सॉंफ पाउडर वो डाल देंगे आप दो चमच और उसे mix करते जाएंगे और जो जो मसाले हमने सारे कहें हैं वो salt ये अगय करके आप उसमें सब मसाले डाल करते जाएंगे और उसे हिलाते जाएंगे लवंग जो डाल चिनी डाल चिनी powder and मोटी लहची छोटी लहची इन सब को add करेंगे और उसे अच्छे से mix करते जाएंगे नमक स्वाद अनुसार आप अपने इसमें डाल के अब इसको थोड़ा सा boil होने तक रखेंगे फिर इसमें add करेंगे आप जो fried potatoes हैं वो fried potatoes इसमें एक एक करके add करेंगे और इसे fry होने तक, boil होने तक लाएंगे boil हो जब हो जाता है एक बार अच्छे से फिर इसे sim करके 10 minute के लिए रख देजिए और यह आपके कश्मीरी दमालू स्वादिष्ट तैयार है